आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारे सामने प्रश्न है, उस परवलय का समीकरण ज्ञात कीजिए जिसकी नाभि दो कॉमा ऋण तीन और x धन चार बराबर शून्य पर नियता है। तो दोस्तों हम यहाँ से इसे हल कर लेंगे। हमें दिया गया है परवलय की नाभि, परवलय की नाभि कितना है, उसका निर्देशांक दिया गया है दो कॉमा ऋण तीन पर है और नियता, नियता का समीकरण, नियता का समीकरण कितना दिया गया है, x धन चार बराबर शून्य, x धन चार बराबर शून्य यानी x बराबर क्या होगा, ऋण चार। ये हमारी नियता हो जाएगी x बराबर ऋण चार। तो इसके लिए अगर हम एक चित्र बनाएं छोटा सा, देखिए इस प्रकार होगा, क्योंकि हमें जो दिया गया है परवलय की नाभि, तो दोस्तों परवलय की नाभि यहाँ कहीं पे होगी, वो कितनी दी गई है, s बराबर दो कॉमा दो कॉमा ऋण तीन ये दिया गया है। अब परवलय का जो इस परवलय बनेगा वो इस प्रकार का कुछ बनेगा, इस प्रकार से, और इसके जो परवलय का जो नियता होगा उसका समीकरण क्या है, ये है x बराबर ऋण चार। तो अब दोस्तों अब हम इसे हल करेंगे तो a का मान हमें यहाँ से मिल जाएगा। दोस्तों इस प्रकार से इसका समीकरण बनेगा और ये अक्ष होगा। अब दोस्तों यहाँ हमारा स्पष्ट है कि जिसके नाभि है x अक्ष पर नहीं स्थित नहीं है। तो अब हम इसे हल करते हैं। तो इस पर कोई एक बिंदु ले लेते हैं, इस पर कोई एक बिंदु P ले लेते हैं और इस P बिंदु का निर्देशांक मान लेते हैं x कॉमा y हो। अब इस बिंदु से, तो दोस्तों परवलय की परिभाषा से यदि परवलय पर कोई बिंदु P हो तो उसकी बिंदु की दूरी S और उसके नाभि से उस बिंदु से डाले गए लंब, नियता पर डाले गए लंब, मान लीजिए लंब क्या हो PM, तो PM की दूरी PS के दूरी के बराबर होती है। तो यहाँ से यदि परवलय पर कोई बिंदु, यदि परवलय पर कोई बिंदु P हो, यदि परवलय पर कोई बिंदु P हो जिससे, जिससे नियता पर, जिससे नियता पर लंब डाला जाए, जिससे नियता पर लंब डाला जाए, तो, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, परिभाषा से, परवलय की परिभाषा से, की परिभाषा से ये PM बराबर क्या होगा, PM की दूरी, PM की लंब दूरी, लंब दूरी बराबर होगी PS की दूरी के। तो यहाँ से PM की लंब दूरी बराबर होगी PS की दूरी के। तो PS बिंदु के निर्देशांक क्या हो जाएंगे दोस्तों, ये x one y one हो और ये x to Y to हो। तो यहाँ से हम इसे हल करेंगे और पी एम के लंब की दूरी वही होगी जो उसकी नियता का समीकरण होगा। तो इसका नियता कितना है? X धन चार बराबर शून्य। तो यही इसका लंब दूरी हो जाएगा x धन चार बराबर शून्य बराबर पी एस की दूरी। पी एस की दूरी क्या हो जाएगी दोस्तों? करणी के अंदर ये x के बिंदुओं x के निर्देशांकों का अंतर का वर्ग, यानी x ऋण दो का वर्ग धन y के निर्देशांकों का अंतर तो ये हो जाएगा y ऋण ऋण तीन का वर्ग। हल करने पे क्या आएगा? हल करते हैं तो x धन चार बराबर x ऋण दो का वर्ग धन y धन तीन का वर्ग। तो दोस्तों इसे यहाँ करनी को हटाने के लिए हम क्या कर सकते हैं? दोनों पक्षों में वर्ग कर देते हैं। तो दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो क्या हो जाएगा? X धन चार का वर्ग बराबर x ऋण दो का वर्ग धन y ऋण तीन का वर्ग। तो यहाँ से क्या हो जाएगा दोस्तों, हल करेंगे तो x का वर्ग धन चार दूनी आठ एक्स धन चार चौक सोलह बराबर x का वर्ग ऋण दो दूनी चार एक्स धन दो दूनी चार धन y का वर्ग धन तीन दूनी छः वाई धन तीन तिया नौ। अब देखिए जो जो समान पद है उसे काट देते हैं दोनों तो x का वर्ग x का वर्ग कट गया। अब यहाँ x वालों को बाईं ओर ले आते हैं और y का वर्ग को इधर रखते हैं तो यहाँ से हो जाएगा, देखिए दोस्तों क्या हो जाएगा, आठ एक्स और धन चार एक्स धन सोलह ऋण नौ ऋण चार, यही हो जाएगा। इन सभी को हमने बाईं ओर ले आए, बराबर क्या है हमारे पास, y का वर्ग धन छः वाई। हल करते हैं यहाँ से तो देखते हैं क्या आता है। ये हो जाएगा आठ एक्स और चार एक्स बारह एक्स और नौ नौ और चार क्या हो गया, ऋण तेरह धन सोलह, तो ये हो जाएगा धन तीन बराबर y का वर्ग धन छः वाई। तो दोस्तों इसे पक्षांतर कर देते हैं, क्या हो जाएगा देखिए, y का वर्ग धन छः वाई ऋण बारह एक्स बराबर तीन, यही हमारे अभिष्ट परवलय का समीकरण होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।